अगर आप दिल्ली, chandigarh या इसके आसपास के किसी भी स्टेट या सिटी के रहने वाले हैं तो ये एपिसोड आपके लिए है, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं आपके घर और शहर के आसपास की कैंपिंग, ट्रैकिंग, हाइकिंग और टूरिस्ट लोकेशंस के बारे में, जहां आप एक या दो दिन का ट्रिप प्लान करके वीकेंड पर जा सकते हैं अपने दोस्तों और फैमिली के साथ। मैं हूं कैंपिंग ट्रैवलर इंडिया और ये है मेरी top ten camping, trekking and tourist locations near Chandigarh and Delhi, जिन्हें मैंने ट्रैवल डिस्टेंस के बेसिस पर रैंक किया है, जिसमें सबसे नज़दीक की जगह सबसे पहले और दूर की लोकेशन को बाद में रखा गया है। तो दोस्तों, नंबर दस पर है Tikkar Taal. Tikkar Taal Morni hills के पास शिवालिक रेंजेस में स्थित है। chandigarh से चालीस किलोमीटर और डेढ़ या दो घंटे के डिस्टेंस पर है Tikkar Taal and Morni hills. Best and most popular route Nada Sahib गुरुद्वारे के सामने से होकर जाता है। यहाँ अपने व्हीकल से जाना ही बेहतर ऑप्शन है। खूबसूरत नज़ारों से भरा ये सफर आपको बहुत शानदार लगेगा। Tikkar Taal के पहले आपको मिलेगा Morni Fort. ये छोटा सा किला देखने में तीस से चालीस मिनट का समय लगेगा। एंट्री एकदम फ्री है। Tikkar Taal में ओवरनाइट स्टे के लिए हरियाणा टूरिज्म का गेस्ट हाउस है। डबल ऑक्यूपेंसी में हजार से बारह सौ रुपए में रूम मिल जाएगा। यहाँ आप बोटिंग, ट्रैकिंग और राइड्स का मजा ले सकते हैं। फैमिली पिकनिक के लिए दोस्तों ये एक बेस्ट ऑप्शन है। तापमान सामान्य रहता है और बरसात के दिनों में यहाँ जाने का मजा ही कुछ और है। यहाँ पर पांच किलोमीटर लंबा एक सीक्रेट ट्रैक भी है जिसे मैंने खोजा था। फोटो आप देख ही रहे होंगे स्क्रीन पर। इसके बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए Tikkar Taal trek. Will share all the information with you. तो दोस्तों नंबर नौ पर है Bhojnagar Fort या फिर Banasar Fort. Banasar Fort या Bhojnagar Fort परवाणु से होकर जाता है या फिर कुमारहट्टी से भी आप यहां पर पहुंच सकते हैं। गूगल मैप का सहारा लेकर जाना अच्छा रहेगा। ये फोर्ट शिवालिक हिल्स की सबसे ऊंची चोटी पर स्थित है। वास्तव में ये एक वॉच टावर हुआ करता था जहां से आसपास के एरिया पर नजर रखी जाती थी। इसे नाहन के महाराजा ने बनवाया था। chandigarh से कुल दूरी है छप्पन किलोमीटर। मात्र एक से डेढ़ घंटे में आप यहां पहुंच सकते हैं। पहली बार जाने वालों को इसे ढूंढने में थोड़ी मुश्किल हो सकती है। आइसर पब्लिक स्कूल परवाणु इसका लैंडमार्क है। इसी रोड पर बस चलते जाइए, पहले मोक्षा रिजॉर्ट आएगा, उसके बाद उसी रोड पर अपने लेफ्ट साइड में पहाड़ की चोटी पर आपको ये फोर्ट नजर आ जाएगा।
मेन रोड से सिर्फ पाँच सौ मीटर का ट्रैक करके आप इस किले तक पहुंच जाएंगे। यहां से आसपास की पहाड़ियों को बैठकर निहारने का मजा ही अलग है। इस पहाड़ी का मौसम गोस्ट मूवी की तरह बार बार बदलता रहता है। नाइट में आप इस फोर्ट के पास कैंपिंग भी कर सकते हैं, बस अकेले रात में बाहर मत निकलिएगा। भोजनगर नियरेस्ट सिटी है जहां आपको रहने के लिए अलग अलग ऑप्शन मिल सकती हैं। अगर आप अपना कैंपिंग किट लेकर जाएंगे तो फोर्ट के पास कैंपिंग कर सकेंगे। मैं वहां कई बार कैंपिंग कर चुका हूं। नंबर आठ पर है kasauli. kasauli chandigarh से करीब करीब सत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ टूरिस्ट अट्रैक्शंस जैसे Kasauli market, church, old Kasauli बाजार, meditation point, old hospital, sunset point, Gilbert trail के अलावा कुछ खास तरह के ऑप्शन भी अवेलेबल हैं। अगर आप ट्रैकिंग के शौकीन हैं तो साढ़े तीन से चार घंटे का कालका से kasauli का ट्रैक आपको जरूर करना चाहिए। आर्मी के लोग आज भी इसी ट्रैक से आते जाते हैं। आप अगर कैंपिंग के शौकीन हैं तो ओल्ड परवाणु और kasauli रोड पर करीब चार किलोमीटर नीचे आ जाइए। यहाँ पर आपको एक माइलस्टोन लगा नजर आएगा जिस पर लिखा है मशोबरा नौ किलोमीटर। यहीं पर हमारी एक सीक्रेट कैंपिंग साइट है जो आप अभी वीडियो में देख पा रहे हैं। अगर आपको इस कैंपिंग साइट की लोकेशन जानना है तो कमेंट बॉक्स पर लिख दीजिए, मैं ये लोकेशन आपके साथ शेयर कर दूंगा। हम यहाँ ओवरनाइट कैंपिंग के लिए जाते रहते हैं। ये हमारी फेवरेट कैंपिंग साइट है। kasauli में ठहरने के लिए आठ सौ से लेकर बारह सौ की रेंज में होटल्स मिल सकते हैं। कुछ और पेड कैंप साइट्स भी हैं जहां आप फैमिली के साथ या दोस्तों के साथ वीकेंड पर जा सकते हैं। kasauli chandigarh और दिल्ली के लोगों के लिए एक बहुत अच्छा टूरिस्ट डेस्टिनेशन हो सकता है। सेक्टर सत्रह बस स्टैंड से आपको kasauli के लिए सुबह छह बजे से बस मिलना शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों नंबर सात पर है शोगी से tara devi temple trek. Shimla से आठ किलोमीटर पहले shimla के रास्ते में एक जगह आती है जिसका नाम है शोगी। शोगी से करीब साढ़े तीन किलोमीटर का पैदल ट्रैक है tara devi temple के लिए। chandigarh से ये जगह पचानवे किलोमीटर के डिस्टेंस पर स्थित है। ट्रैवल टाइम होगा तीन से पांच घंटे। ढाई सौ साल पुराना ये मंदिर shimla के आसपास सबसे ज्यादा विजिट किए जाने वाले मंदिरों में से एक है। हिमाचल के लोगों में इस मंदिर की बहुत मान्यता है। विंटर्स में भी जब हर तरफ बर्फ पड़ी होती है तो भी ये ट्रैक खुला रहता है। आप अपने शिमला के स्टे के दौरान यहाँ जरूर जाइए। ढाई सौ साल पुराने मंदिर के बैक साइड पर आपको हिमालय के खूबसूरत नज़ारे देखने को मिलेंगे और ट्रैक के एक तरफ खड़ा जंगल, आप इस जंगल में भी कैंपिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों नंबर छह पर है चायल। चंडीगढ़ से चायल का डिस्टेंस है एक सौ पाँच किलोमीटर और ट्रैवल टाइम है अप्रॉक्सीमेटली तीन से पाँच घंटे। चंडीगढ़ से सोलन, सोलन से कंडाघाट और कंडाघाट से उनतीस पॉइंट पाँच किलोमीटर दूर स्थित है चायल। यहां पहुंचने के लिए गूगल मैप्स की भी हेल्प ली जा सकती है। यहां पर एक पैलेस है जिसे एक होटल में कन्वर्ट कर दिया गया है। वर्ल्ड हाईएस्ट क्रिकेट ग्राउंड भी यहीं पर है और बहुत सारे रिजॉर्ट्स भी आपको यहाँ मिल जाएंगे। चायल में अच्छी बात यह है कि आपको यहाँ बहुत सारी कैंप साइट्स मिल जाएंगी। आप तीन सौ से पाँच सौ पर पर्सन पे करके कैंप साइट पर रुक सकते हैं या खुद का इंडिपेंडेंट टेंट लगाकर भी रुक सकते हैं। फैमिली और फ्रेंड्स के लिए चायल एक less visited beautiful hill station है। तो दोस्तों नंबर पांच पर है sadhupul. sadhupul आजकल फैमिली और यंगस्टर्स के बीच में बहुत पॉपुलर है क्योंकि एक ही जगह पर आपको एक water stream, water activities, food, camps, trek और हाइकिंग, ये सब कुछ करने का मौका मिल जाता है। चायल से सिर्फ बारह पॉइंट पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है sadhupul. सोलन से sadhupul की दूरी है करीब करीब सत्ताईस किलोमीटर। वन नाइट स्टे के लिए या वन डे ट्रिप के लिए sadhupul एक परफेक्ट टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। आप यहां अपना टेंट कैरी करके या थोड़ा सा ग्राउंड रेंट पे करके कैंपिंग कर सकते हैं या थोड़ी दूरी पर इंडिपेंडेंटली कैंपिंग भी की जा सकती है। आसपास की पहाड़ियों पर बहुत खूबसूरत छोटे छोटे ट्रैक्स हैं। किसी भी लोकल से इसके बारे में पूछकर आप यहां ट्रैकिंग करने के लिए जा सकते हैं। तो दोस्तों नंबर चार पर है churdhar trek. चूड़धार आपको तभी जाना चाहिए अगर आप एक से दस फिटनेस स्केल पर छह या सात पर आते हैं। चूड़धार शिवालिक हिल्स में सबसे ऊंची चोटी पर स्थित है, जहां से आपको यमुनानगर, कालाअंब, नाहन अंबाला, चंडीगढ़ जैसी सिटीज नजर आ सकती हैं अगर मौसम साफ रहे तभी। फाइव माउंटेन रेंजेस के नज़ारे भी यहां से लिए जा सकते हैं। यहां पहुंचने के चंडीगढ़ से पहले जाइए सोलन, सोलन से राजगढ़ होते हुए नौराधार, नौराधार से पैदल अठारह किलोमीटर का ट्रैक है चूड़धार के लिए। डिफिकल्टी लेवल एक से दस के स्केल पर है सात। रास्ते में जामनाला एक जगह है जो बहुत खूबसूरत हरे घास का मैदान है। यहाँ गर्मियों के मौसम में जाना ही बेहतर है क्योंकि सर्दियों में बहुत बर्फ गिरती है। चूड़धार में चूड़धार समिति की तरफ से आपको रहने के लिए जगह, खाना चार्जेबल बेसिस पर मिल जाएगा। आप इमरजेंसी के लिए एक टेंट साथ में लेकर जरूर जाइए, क्योंकि मौसम खराब होने पर आपको हो सकता है कि रास्ते में ही कहीं रुकना पड़े। चूड़धार छत्तीस सौ सैंतालीस मीटर्स या ग्यारह हजार नौ सौ पैंसठ फुट की ऊंचाई पर स्थित है। इसके आसपास के जंगल में काला भालू बहुत बड़ी संख्या में पाया जाता है, तो रात में जहां तक हो सके अंदर ही रहिए और आग जलाकर रखिएगा। यहाँ का ट्रैक बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ के नज़ारे आपके मन को मोह लेंगे। दोस्तों के साथ और फैमिली के साथ आप यहाँ जा सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चों को लेकर जाना रेकमेंड नहीं है। हिमाचल के लोगों में चूड़धार के श्रीगुल देवता यानी कि शिवजी महाराज की बहुत मान्यता है। नंबर तीन पर लिस्ट में शुमार है shali peak या फिर शाली टिब्बा। कहते हैं कि shimla का नाम शाली माता के नाम पर पड़ा और यह शाली माता का एकमात्र मंदिर है। shali peak पहुंचने के लिए chandigarh से आपको जाना होगा एक सौ तिरानवे किलोमीटर दूर देवला विलेज। इसी गांव से शुरू होगा ट्रैक। shali peak के लिए देवला गांव से कुल दूरी करीब चौदह किलोमीटर है, जिसमें से एक्चुअल ट्रैक करीब आठ किलोमीटर का है। अगर आप अपनी गाड़ी से ट्रैवल कर रहे हैं तो ट्रैक के स्टार्टिंग पॉइंट पर आप अपनी गाड़ी छोड़ सकते हैं और आठ किलोमीटर का ट्रैक करके टॉप तक जा सकते हैं। shali peak इस एरिया की सबसे ऊंची चोटी है और यहां से दूर दूर तक फैले ग्लेशियर्स के नज़ारे देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। देवला विलेज में the great Himalayan outdoors adventure travel organisers camp site और होम स्टे की फैसिलिटी भी अवेलेबल करवाते हैं। shimla से तत्तापानी वाला रूट लेकर मशोबरा से कुछ किलोमीटर पहले एक गांव है सरोग। सरोग से आप राइट टर्न लेंगे तो देवला विलेज पहुंच जाएंगे। A must visit trek near Shimla is Shali Peak Trek. और अगर आपको रूट, होटल बुकिंग या फिर किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, हम आपको नंबर्स, कॉन्टैक्ट्स और सभी तरह की इंफॉर्मेशन पहुंचा देंगे। नंबर दो पर है हाटू पीक। हाटू पीक मेरी लिस्ट में नंबर दो पर है क्योंकि ये मेरा और बहुत सारे लोगों का फेवरेट कैंपिंग और हाइकिंग डेस्टिनेशन है। जब भी मैं ओवरनाइट कैंपिंग ट्रिप प्लान करता हूं तो सबसे पहले नंबर पर होता है हाटू पीक। रीजन है अप्रोचेबिलिटी और यहाँ की खूबसूरती।
chandigarh से करीब करीब एक सौ सत्तर किलोमीटर दूर है नारकंडा। अगर आप बस से ट्रैवल कर रहे हैं तो पहले जाइए shimla, shimla से बस चेंज करके पहुंचिए नारकंडा। टोटल ट्रैवल टाइम करीब करीब पाँच से छह घंटे का है। नारकंडा से आपको थानेदार की तरफ रोड पर करीब एक किलोमीटर चलना है और वहां से आपको एक रूट मिलेगा हाटू पीक की तरफ जाने के लिए। सात किलोमीटर का ट्रैक है बाय रोड और नज़ारे बहुत ही खूबसूरत हैं। अपनी कैंपिंग किट साथ लेकर जाइएगा, ऊपर रात में रुकने के लिए कोई फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। अगर आप खुद का टेंट कैरी नहीं कर रहे हैं तो दिन में विजिट करके आपको शाम को नारकंडा आ जाना चाहिए। वहां होटल और होम स्टे की फैसिलिटी अवेलेबल है। मैं हमेशा अपनी कैंपिंग किट साथ में लेकर चलता हूं। अगर आपके पास कैंपिंग किट नहीं है तो उसे रेंट पर लेकर जाना चाहिए। chandigarh से आप कैंपिंग किट रेंट पर लेकर जा सकते हैं। एक रात के लिए टेंट का रेंट है करीब पाँच सौ फॉर टू पर्सन और हजार रुपए फॉर फोर पर्सन। अगर आप ये टेंट chandigarh से रेंट पर लेकर जाना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं जानकारी आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों अब आपको लेकर चलते हैं नंबर एक की तरफ। नंबर एक पर है giriganga। मैं आपको याद दिला दूं कि ये रैंकिंग हमने chandigarh और दिल्ली से डिस्टेंस के बेसिस पर की है। तो दोस्तों नंबर एक पर है giriganga, जिसकी chandigarh से दूरी है एक सौ छियासी किलोमीटर और ट्रेवल टाइम है करीब करीब सात घंटे। giriganga जाने के लिए आप chandigarh से जाएंगे सोलन, सोलन से shimla और shimla से ठियोग, ठियोग से खड़ा पत्थर और खड़ा पत्थर से सिर्फ साढ़े चार किलोमीटर की दूरी पर स्थित है giriganga. यहाँ पर गंगा, दुर्गा और शिवजी का एक प्राचीन मंदिर है। एक नेचुरल वाटरफॉल स्ट्रीम यहाँ से बहती है जिसका नाम रखा गया है giriganga. giriganga को giriganga क्यों कहा जाता है, इसकी एक बहुत ही खूबसूरत कहानी है जिसका संबंध राजा भागीरथ और उनकी तपस्या से जोड़ा जाता है। कहते हैं कि जब राजा भागीरथ अपने पुरखों की मुक्ति के लिए शिवजी से आशीर्वाद लेकर गंगा जी को कमंडल में लेकर जा रहे थे तो रास्ते में उन्हें बाथरूम जाने की इच्छा हुई, तो वे गंगा जी से भरा कमंडल धरती पर रखकर चले गए। गंगा जी की हिलोरे और लहरों की वजह से कमंडल जमीन पर गिर पड़ा और गंगा जी वहीं पर बह निकली।
क्योंकि गंगा जी वहां पर गिर पड़ी थी तो इसलिए इस जगह का नाम पड़ा गिरी गंगा। इस डेस्टिनेशन को आप किसी भी मौसम में विजिट कर सकते हैं। हर मौसम में यहाँ की अलग ही खूबसूरती है। सर्दियों में जहाँ ये बर्फ से ढकी है तो गर्मियों में हरे घास के मैदान इसे नया रूप देते हैं। गिरी गंगा के किनारे पर कैंपिंग करने का मजा ही अलग है। यहाँ पर कैंप साइट्स हैं, आप उनमें रुक सकते हैं। दो लोगों के लिए आपको बारह सौ रुपए में विद डिनर एंड ब्रेकफास्ट मिल जाएगा। यहाँ से आप दो घंटे का ट्रैक करके गंगा के उद्गम स्थल कूपड़ भी पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी टॉप टेन प्लेसेस की लिस्ट chandigarh और दिल्ली के आसपास, जहां आप वीकेंड पर अपने दोस्तों और परिवार के साथ जा सकते हैं। इन सभी लोकेशंस की खास बात यह है कि आप यहां home stay, hotel, camp sites और इंडिपेंडेंट कैंपिंग के साथ साथ ट्रैकिंग और हाइकिंग का मजा भी ले सकते हैं। उम्मीद है कि ये लिस्ट आपको जरूर पसंद आई होगी। So thank you so much for watching this video. Keep giving your support as always.